हलो फ्रेंट्स, वेलकम तो माई यूटूब चैनल, फ्रेंज तोड़े आम डिस्कसिंग एस्टार अल्गरिफम, इस अल्गरिफम इस अल्गरिफम, इस अल्गरिफम, इस यूजड इन स्नेक लेडर प्रोब्लम, सरचिंग, पाथ फाइंडिंग, इस वल आज लूडो और चस आपकी जो एस्टिक अल्गरिफम है, इसको एस्टार अल्गरिफम के भी नाम से जानते हैं, ये अल्गरिफम आल्टिफिल इंटेलिजन्स में यूज होती है, ठीक है, और पाथ फाइंडिंग, चेस, लूडो और सर्चिंग, जो स्टैडजी है, उसमें अप्लिकेबल है, तो इस अल्गरिफम की कुछ लिमिटेशन्स हैं, जिसको रिमूग किया है, ए ओ एस्टिक अल्गरिफम और आपकी जो है, वो एंड और अल्गरिफम कहलाती है, ठीक है, तो आपकी जो ए ओस्टिक अल्गरिफम है, वो एंड और लॉजिकल अइंड और और पे बेस्ड है, जो एश्टी के अलगरिदम की जो लिमिटेशन से उसको रिभूब किया है, clear? तो एश्टार अलगरिदम को में की एक्जाम्पल के थूरू शॉल्फ करते हैं, डिक्टेट कर रहे हैं, तो हमने एक एक्जाम्पल ले रखा है, ठीक है, यह डायरेक्टेड ग्राफ बेस्ट प्राब्लम होती है, पाथ फाइंटिंग में, जो की AI का पार्ट है, तो हमें पाथ फाइंट करना है, source to destination, means, S to G path फाइंट करना है, using A star algorithm चीक है, तो आईए solution इसका जखते हैं, तो solution में हम जानते हैं जो आपका fn होता है fn equal to gn plus hn तो आपका जो gn होता है वो star distance या initial distance होती है और आपका जो gn होता है वो heuristic value होती है ठीक है? gn को g लिख सकते हो और hn को हम h लिख सकते हो ठीक है? और fn आपका f है तो ये formula आप इस पकार से minimize करके लिखा जा सकता है clear? तो f आपका क्या है path finding का function है g start state distance है या आपका सकते हो initial state value है और h आपका heuristic value है जो आपको इस numerical में या graph के मादन से दिया रहता है ठीक है? तो आप ये देख सकते हैं आपकी heuristic value है ये states है s, a, b, c, g इसके corresponding में heuristic value दे रखी है 7, 6, 2, 1 and 0 जहाँ पर आपको जो initial distance दे रखी है s to a is 1, s to b is 4, a to b is 2, a to g is 12, a to c is 5, b to c is 2 and c to g is 3 so now we have to find out the path from s to g so path from s to g there are 4 cases s to g पहुचने के हमारे पास 4 cases है पहला case है s to a और a to g दूसरा case आपका है s to a, a to c और c to g clear, दिसरा case है s to a, a to b, b to c, c to g clear, इसके अलावा fourth आपका case है s to b, b to c, c to g तो सभी cases में हम ये calculate करेंगे कि path में distance कितनी आ रही, path किसमें optimum आ रहा है ठीक है, जिसमें सबसे कम होगा वो actual path होगा s to g, means source to distance वो हमारा answer होगा, ठीक है, तो चारों case का हम निकाल के देखते हैं सबसे पहले case 1, okay, तो सबसे पहले case 1 में देखते है s to a to g, okay, तो हमने using, हमने ये formula अपलाई किया, f equal to g plus h तो f n equal to, आपका आएगा, s का जो distance है, s से वो 0 है, इसके मैंने 0 put किया, s to a, 1 है, इसके 1 put किया, और a to, a to, a to, a to g, a to g आपके 12 है, इसके मैंने 12 put किया है, ठीक है, तो ये आपका जो पुरा 0 plus 1 plus 12, ये आपका g n, ऐसे 0 काम कर रहा है, ठीक है, तो ये आप g n है, और जो heuristic value है g की, वो 0 है, आप g की heuristic value देख सकते हो, 0 है, ठीक है, तो ये मैंने मूट कर दिया, तो finally आपकी f n की value आगे 12 plus 1, 13, तो आपकी जो इस पहले case में path आया है, path में distance आई है, s to g, खीक है, वो 13 आई है, s to a, a to g, तो पहले case से निकल के आई है distance 13, आप case 2 में देखते हैं, case 2 आपका है, s to a, a to c, c to g, तो इसमें भी g n निकालते हैं, तो इसका g n क्या होगा, s to s 0 होगा, s to a होगा आपका 1, और a to c होगा 5, okay, a to c 5, और c to g आपका 3, ठीक है, तो ये पूरा आपका g n हो गया, और g की जो heuristic value है, वो हमेशा 0 है, तो इसका जो final आपका f n की value आई है, वो 5 plus 3, 8 plus 1, 9, तो ये आप, इस case number 2 में 9 distance आई है, ठीक है same, apply करेंगे case number 3 में, तो case 3 में देखिए, case 3 में जो path है, वो s to a, a to b, b to c, c to g, okay, तो इसमें आपका जो initial distance निकल के आएगी g n की, वो s to s, 0, s to a, 1, a to b, 2, b to c, 2, और c to g, 3, तो ये आपका पूरा g n हो गया, और h n की value, यानि लिजिक function की value आपकी g की 0 है, इसलिए 0 मैंने पूर किया, आपको total add कीजिए, तो आएगा आपका 2 plus 2, 4 plus 3, 7 plus 1, 8, तो heuristic value आपकी apply किया, इसमें जब case 3 में, तो total distance जो निकल के आई है, वो 8 निकल के आई है, तो case 3 से path from s to g is 8, okay, now fourth case में देखेंगे, तो fourth case में जो distance है, वो s to b, b to c, c to g, तो इस case में जो आपका gn है, वो s to s, 0, s to b, 4, और b to c, 2, c to z, 3, तो यह आपका पूरा gn निकल गया है, 4 plus 0 plus 4 plus 2 plus 3, यह आपका gn हो गया, और hn आपका जो g की heuristic value है, वो है 0, तो total आप count करोगे, तो 4 plus 2, 6, 6 plus 3, 9, तो finally, जो path निकल के आया है, s to g, वो 9 निकल के आया है case number 4 से, तो from among cases 1, 2, 3, 4, सबसे optimum, सबसे कम जो distance निकल के आई है, वो phase 3 में, means fn की value 8 आई है, जो की सबसे कम है, इसलिए source s to, source s to destination, यानि goal g तक जो path होगा, वो s to a, a to b, b to c, c to g, तो यह आपका optimum path होगा, और आप इसका जो answer है, वो 8 निकल के आएगा, s to g, जो path निकल के आएगा, वो s to a, a to b, b to c, c to g, यही optimum answer है, तो path from s to g is 8 answer, okay, so, आपकी a star algorithm, sometimes it's called a astric algorithm, is the fundamental of a astric algorithm, ठीक है, तो यह algorithm आपकी searching, path finding, ludo and chess type के जो game सोते हैं, उसमें applicable है, और इस प्रकार के question आपके Indianate और जो DCIO का exam होता है, आई-वी से रिलेकर, तो उसमें पूछे जाते हैं, तो आप हमेशा याद रखना, कि जो heuristic function है, वो addition होता है, a star algorithm में, ठीक है, तो यह formula याद रखना है, इस formula पे भेज़कर, आपका numerical कई बार कूछा जाता है, ठीक है, वो path find करने का formula का होता है, तो fn equal to gn plus hn, तो hn आपका heuristic function है, और gn आपका initial distance है, ओके, तो आप ये video अपने students को share कर सकते हैं, जो किसी complete exam के तयारी कर रहे हैं, या फिर university exam के लिए appearing होने जा रहे हैं, ताकि उनकी help हो सके, ओके, और अपने वो notes मना के, अपना काम complete कर सके, ओके, thank you.